लो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चैनल, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी किसी भी ओवर साइज स्वेटर को ड्रेस में कैसे आसानी के साथ में कनवर्ट कर सकते हैं, तो वीडियो को लास तर जरूर देखिएगा, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, तो यहा कोई कटिंग नहीं करनी है, बाद में हम इसे ड्रस में अटाइज करेंगे, तो अब हम इसके कॉलर की कटिंग करेंगे, यहां पे हाई नेक कॉलर है, तो हम इसे राउंड नेक बनाएंगे, तो यहां पे मैं थरी इंच पे इस तरीके से मार्क कर लूँगी, उसके बाद इस इस point को ऐसे मिलाते हुए हम इसे shape दे देंगे और दोनों की जो line है stitching वाली वो एक साथ में हम इस तरीके से सेट करते हुए इसे फिर cut कर लेंगे याष्ट के बाद हम इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो यह 1.5 इंच का हमारा नक तयार हो जाएगा उसके बाद ड्रेस को अच्छे से विल्कुल सेट करेंगे इसमें बिल्कुल भी रिंकल्स नहीं आने चाहिए तो हम इसे अच्छे से सेट कर लेंगे उसके बाद इसे इस तरीके से हम fold कर लेंगे और यहाँ पे हम अपना योग पार्ट कट करेंगे उपर की तरफ तो हमारा solder है 12 इंच तो उसका half होगा 6 इंच तो यहाँ पे 6 इंच पे mark कर लेंगे और इसके नीचे हम आर्म होल का मार्क करेंगे 6 इंच पे उसके बाद यहाँ पे इस तरीके से आर्म होल का शेप दे देंगे और हमारे चेस्ट का round measurement है 28 इंच तो उसका चौथा भाग होगा 7 इंच तो उसमें 1 इंच की losing देके हम 8 इंच पे यहाँ पे निशान लगा लेंगे और नीचे हम अपने वेस्ट की marking करेंगे तो हमारा वेस्ट है 12 इंच तो हम हाई वेस्ट पना रहे हैं फ्रोक तो यहाँ पे हम 10 इंच पे निशान लगा लेंगे और उसे इस तरीके से सीधा कर लेंगे और उपर से इस तरीके से मिला लेंगे और यहां से सीधा करते हुए हम अब कट इसकी कटिंग कर लेंगे इस तरीके से हमने योग पार्ट और स्कॉर्ट दोनों कट कर लिया है अब इसके सेंटर में इस तरीके से निसान लगा देंगे और इसके सेंटर को इस तरीके से मिलाएंगे और जी यह बाहर वाली लाइन को भी दोननों को इस तरीके से मिलाएंगे और सेंटर में हमें box plate यहां पे बनाएंगे यहां पर मैंने एक headband लिया हुआ है और इसे सेंटर में हम cut कर लेंगे यहां पर अपने west line पर इस तरीके से set करेंगे और हाई नेक से जो फैब्रिक बचा हुआ था उसे हम पॉकेट कट करेंगे यहाँ पे तो इसके दो पीस कट करेंगे और यहाँ पे पॉकेट लगा लेंगे यहां पे हम रेक्टेंगुलर एक फैब्रिक कट करेंगे और इसे इस तरीके से यहां पे सेट करते हुए यहां स्टिच कर लेंगे तो अभी हम अपने योग पार्ट की स्टिचिंग करेंगे तो यहां साइड में हम इस तरीके से स्टिच लगा लेंगे इस पर neck की stitching करेंगे तो इसे हम इस तरीके से जो stitching वाली line है उस पर ही fabric को इस तरीके से पकड़ते हुए हम पूरे गुलाई में यहाँ पर stitch लगा लेंगे तो यहाँ पर side में हमने stitch कर लिया है उसके बाद neck की stitching करेंगे तो इस तरीके से हम एक markin करेंगे यहाँ पर ताकि बिल्कुल perfect finishing के साथ में next stitch हो जाए तो यहाँ पर इस तरीके से marking करेंगे और दोनों point को मिलाते हुए हमें यह stitch लगानी है तो इसी तरीके से back में भी यह nixaan लगा लेंगे उसके बाद इस तरीके से हम इसे सेट करेंगे और बिल्कुल किनारे किनारे में ये स्टिच लगा लेंगे दोनों पॉइंट को मिलाते हुए जो निशान हमने लगाया है अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें हमें हर हफ्ते नए नए आइडियास के साथ में आपके साथ वीडियो शेयर करती रहूंगी तो इस तरीके से हमने नेक को स्टिच कर लिया है ये दिखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ में हमारा नेट बनके रेडी हो गया है अब हम यहाँ पर बॉक्स प्लेट बनाएंगे तो उसके लिए हम यहाँ पर एक मार्क किया है सेंटर में तो इस सेंटर के मार्क को इस तरीके से मार्क करेंगे और दूसरे साथ में भी इसे सेट करते हुए यहाँ पर हम मार्क लगा लेंगे और इस तरीके से हम यहाँ पर एक box plate बनाएंगे और इसे pin से यहाँ पर secure कर लेंगे अब इसी तरीके से हम अपने back side में भी box plate बनाएंगे तो same उसी तरीके से marking करेंगे हम और यहाँ पर भी यहाँ इसे pin से secure कर लेंगे अब हम यहाँ पर इसे स्टिच लगा के सिक्योर कर लेंगे तो यहाँ पर मैंने स्टिच लगा लिया है उसके बाद हम इसे अपने योग पार्ट से अटैज करेंगे तो इसे इस तरीके से हम सेट करेंगे तो यहां पे पूरी गुलाई में मैंने पिन से सिक्यूर कर लिया है अब यहां पे स्टिच लगा लेंगे तो यहां पे मैंने स्टिच लगा लिया है उसके बाद हम अपने स्लीप को अटैज करेंगे तो इस तरीके से हमने स्लीप को सीधा रखा है और ड्रेस के अंदर इस तर सेट करके पिन लगा कि हम यहां पर स्टेच लगा लेंगे तो इस तरीके से हम अपनी दोनों स्लिप को अटाइच कर लेंगे उसके बाद हम इसे जो हैड बैड हमने लिया था उससे इसे डेकोरेट करेंगे तो हम इस तरीके से इसे सेंटर में कट कर लेंगे और यहां पर एक सर्फट करेंगे सबसे पहले वह अंदर इस तरीके Knox, ऑफे नरी नर्लेंड इन्सर्ट करेंगे। पंज़ा सुमळ की तरह फॉल करते हुए हम स्टिच लगा लेंगे और मैंने सारे जो एजस थे उसको कवर करने के लिए एक लेस को यूज किया हुआ है और यहां पर कुछ पॉल्स लगाए हैं तो इसका लूप बहुत ही अमेजिंग और स्टिस आ रहा है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करें थांक्स पर वाचिंग करें बहुत हैं झालो प्सक्राइब करें तो 0